सभी भद्र पुरुषों को, मातृशक्ति को और युवा शक्ति को मेरा प्रणाम। आज का जो विषय है वो है सबसे बड़ा सुख क्या है, और इस संदर्भ में एक सुंदर कथा आती है, उसके द्वारा हम समझेंगे सबसे बड़ा सुख क्या है। एक बहुत विख्यात साधु जंगल में कुटिया बना करके रहते थे। वो एक बार भिक्षा के लिए नगर की ओर जा रहे थे तो रास्ते में उन्हें एक सोने का सिक्का मिला। साधु ने उसको उठा लिया। उठाने के बाद मन में विचार आया कि मैंने इसको क्यों उठाया, मेरा जीवन यापन अच्छे से व्यतीत हो रहा है भिक्षा के द्वारा। फिर मैंने सोचा कि जो सब मुझे जो सबसे गरीब व्यक्ति मिलेगा उसको मैं इसको दे दूंगा। साधु घूमता रहा, देशाटन करते रहे, धर्म प्रचार करते रहे और एक बार वो अपनी राजधानी की तरफ राजमार्ग से जा रहे थे तो देखते कि सामने से राजा बहुत बड़ी सेना को लेकर के जो अस्त्र शस्त्रों से सजी हुई है और कहीं पर जा रहे हैं। राजा भी महात्मा को, साधु को जानता था। राजा हाथी से उतर करके उसने साधु के चरण स्पर्श किए, प्रणाम किया। तो साधु ने कहा कि राजन अपना हाथ आगे करो। राजा ने जैसे अपना हाथ आगे किया, महात्मा ने अपनी झोली से वो सोने का सिक्का निकाल करके राजा के दाहिने हाथ में रख दिया। राजा आश्चर्यचकित होते हुए कहा, महाराज ये क्या है? साधु कहते हैं कि मुझे ये रास्ते में मिला था और मैंने सोचा था सोचा था तो कि सबसे गरीब व्यक्ति होगा, मैं उसको ये दूंगा, प्रदान करूंगा। राजा ने कहा, महाराज आपके आशीर्वाद से मेरे खजाने में सोना चांदी हीरे आदि से मेरा खजाना भरा हुआ है, तो मैं सबसे गरीब कैसे हुआ? तो साधु कहते हैं, इतनी विशाल सेना लेके कहाँ जा रहे हो? युद्ध करने, आक्रमण करने, उससे क्या होगा? हजारों आदमी की जान जाएगी। किस लिए? मात्र राज्य विस्तार के लिए, धन के लिए। तब तो तुम ही सबसे गरीब हो, इसलिए मैं तुम्हें ये देता हूँ।
ये बात सुनकर के राजा की नज़रें शर्म से झुक जाती हैं और वो अपनी सेना को आदेश देते हैं कि वापस चलो। और महात्मा के द्वारा दिया गया सिक्का राजा अपनी मुट्ठी में लेकर के सेना के पीछे पीछे वापस चल पड़ते हैं और बार बार रास्ते में उस सिक्के को देखते हैं, मानो वो बहुत बड़ा खजाना लेकर के जा रहे हैं, क्योंकि उन्हें आत्मसंतुष्टि का, संतोष का बोध हो चुका था। जिस व्यक्ति के जीवन में संतोष नहीं है वो मृग तृष्णा की तरह भागता रहता है। नींद, भूख, आराम सब कुछ छिन जाते हैं। इस संसार में हमारे से नीचे भी बहुत हैं व्यक्ति जीवन यापन कर रहे हैं, ऊपर भी बहुत सारे हैं, हमारे से संपन्न भी बहुत हैं। संतोष हमें मेहनत में, परिश्रम में, पढ़ने में, इनमें संतोष नहीं करना चाहिए। हमें पूरी लगन से मेहनत करनी चाहिए, लेकिन उसके बाद जो फल मिलता है उससे हमें संतुष्ट रहना चाहिए। ये सुख का मूल है। हमारे शास्त्रों में कहा कि सबसे बड़ा सुख क्या है? संतोष है। संतोष है परम सुखम। संतोष परम माने सबसे बड़ा सुख है। संतोष है सुखम मूलम। संतोष ही सुख का मूल है। दुख मूलम विप्रिय है। विप्रिय माने उल्टा, और इसे जो उल्टा है दुख मूलम, वो दुख का मूल है। फिर शास्त्रों में पूछ, पूछा कि भाई सबसे बड़ा दरिद्र कौन है? तो वहां पर लिखा गया है कि तस्य तृष्णा विशाला, जिसकी जो तृष्णा है वो विशाल है, वो सबसे बड़ा गरीब है। उसे कितना ही धन मिल जाओ वो फिर, फिर भी वो धन की लालसा में लगा रहेगा, लगा रहेगा, ना दान देगा ना किसी गरीब की सहायता करेगा, वो उसी में। एक इसी प्रकार छोटी सी कथा और आती है, मैं उसको बड़ा संक्षिप्त करके सुना रहा हूँ कि एक इसी प्रकार एक सेठ थे नगर में, और उनके पास अच्छा संपन्न परिवार था, धन था पूरा, फिर भी वो बेचैन रहते थे। तो किसी ने बताया कि नगर से बाहर एक साधु आए हुए हैं, आप उनके पास जाएं, आपकी जो इच्छाएं वो पूरी हो जाएंगी। वो साधु के पास गए। सेठ ने कहा कि प्रभु मैं बड़ा बेचैन रहता हूँ। महात्मा ने कहा कि क्यों? उसने कहा कि मेरा जीवन और मेरी जो, मेरे जो बच्चे हैं उनका जीवन यापन अच्छे से हो सकता है, लेकिन उसके बाद जो पीढ़ी आएगी उसके लिए मैं धन नहीं जुटा पाया हूँ, वो कैसे जीवन यापन करेंगे, ये मुझे बड़ी पीड़ा है और इसलिए मुझे ना भूख लगती है ना अच्छे से सो पाता हूँ, बड़ा बेचैन रहता हूँ। तो महात्मा ने कहा कि आप नगर के उस छोर में परली उस तरफ एक कुटिया है और उसमें एक सास और बहू रहती हैं, आप उनसे मिलें, आपकी समस्या का समाधान हो जाएगा, आप उनके पास भोजन लेके जाएं एक समय का। तो बड़ा खुश होता है सेठ।
और भोजन में अच्छा पकवान बना करके उनके लिए लेके जाता है। तो उसकी जो सास थी वो अंदर ईश्वर भक्ति कर रही है और वो बाहर सफाई कर रही थी बहू। तो सेठ कहता है कि अपनी सास को बोलो और मैं तुम्हारे लिए अच्छे से पकवान बना के भोजन के लिए लेके आया हूँ। तो बहू कहती है कि हमारे पास आज का भोजन है, इसलिए हमें आवश्यकता नहीं है, कल की हम कल देख लेंगे, इसलिए हमें आप माफ़ करें और आप अपने सामान को, अपने खाद्य पदार्थ को अपने पास रखें। जब उसने ये कहा तो उसके दिमाग में मानो बिजली रौंद गई हो कि मैं तो तीसरी चौथी पीढ़ी के बारे में सोच रहा हूँ, ये तो कल के बारे में भी नहीं सोच रहे। और वहीं से उसको मनोवृत्ति बदल जाती है और वो आने के बाद समाज के, नगर के के लिए भला करता है, उसमें धन आदि लगाते हैं और बड़ा खुश रहता है। तो जो परिस्थिति में हम हैं उसमें हम खुश रहें। आज महामारी के चलते हम अपने घर में अंदर हैं, रहते हैं, बाहर नहीं निकल पाते, निकलना भी नहीं चाहिए, बचाव में ही बचाव है। तो हम ये ना माने कि हम अंदर कैद हैं, नहीं, पॉजिटिव सोचें कि भाई हम अंदर रहेंगे तो बचे रहेंगे, क्योंकि पॉजिटिव रहेंगे, खुश रहेंगे, संतुष्ट रहेंगे तो हम बीमारी से अच्छे से बच सकते हैं, लड़ सकते हैं। अगर हम हताश, निराश, दुखी रहेंगे तो बीमारी हमें जल्दी पकड़ेगी और हम कोरोना की चपेट में आ जाएंगे। तो यही मैं आपसे कहना चाहता हूँ कि जीवन की प्रत्येक अवस्था में आप मेहनत करें पूरी लगन से, उसके बाद जो फल मिलता है उसमें संतुष्ट रहें। आज इतना ही है। आपको कुछ अच्छा लगा हो तो सब्सक्राइब और शेयर करें। ओम।